इसी साल फरवरी महीने में Jhunjhunu के पिलानी स्थित बिट्स की महिला प्रोफेसर के साथ हुई सात करोड़ से ज्यादा की साइबर ठगी का मामला सिर्फ साइबर ठगी का नहीं था, बल्कि Digital Arrest का भी था। जी हां, हाल ही में Digital Arrest के मामले में मध्य प्रदेश और एनसीआर के एरिया में काफी मामले सामने आए हैं, जहां साइबर ठगों की ED, CBI, police, income tax जांच एजेंसियों का ये डर दिखाकर वीडियो कॉल के जरिए घर ही में बंधक बना लेते हैं और उनके हर आवाजाही की रिपोर्ट लेकर उनके उनसे पैसे ठगने लगते हैं। ऐसा ही वाकया बिट्स पिलानी की श्रीजाता डे के साथ भी हुआ है। उन्हें तीन महीने तक Digital Arrest बनाकर ठगों ने 7.67 करोड़ रुपए उन, उन, उनसे ठग लिए। फरवरी में जब मामला खुला और साइबर थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई गई तो उसके बाद पुलिस ने जांच शुरू की, लेकिन ठगी की रकम बड़ी थी और साइबर ठग भी काफी हाईटेक थे। ऐसे में इस प्रकरण को पुलिस मुख्यालय के लिए भेज दिया गया था। पुलिस मुख्यालय की मुख्य साइबर सेल ने जब इस प्रकरण की जांच शुरू की तो करीब 200 से अधिक बैंक खातों को खंगाला गया और भी चेकिंग की गई। और चौंकाने वाली बात यह थी कि जो पैसे श्रीजाता डे से ठगे गए थे वो विदेशी बैंकों के खातों में भी डलवाए गए थे, जिससे पुलिस को शक है कि इस तरह के Digital Arrest प्रकरणों में इंटरनेशनल गैंग का हाथ हो सकता है। अब पुलिस इस मामले को सीबीआई को सौंप रही है और जांच में जुटी है सीबीआई।